Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे arihant workbook class 5 maths का chapter 6 be my multiple I will be your factor. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास Workbook नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Chapter 6 है be my multiple I will be your factor. ठीक है, फर्स्ट में है कि Samantha is trying to catch Creamy. Samantha try कर रहा है क्रीमी पकड़ने का। Creamy is on the sixteenth step and can jump 2 steps at a time. Creamy जो है ना वो सिक्सटीन्थ स्टेप पे है और वो 2 स्टेप एक समय में वो जंप करता है। Samantha is on the sixth step and can jump 3 steps at a time. Samantha sixth step पे है और वो एक टाइम में वो 3 स्टेप जंप करता है। If Creamy reaches the thirtieth step then she wins. अगर क्रीमी, um, थर्टीथ स्टेप पे पहुंच जाता है तो वो जीत जाते हैं। ठीक है, अब देखिए ये सारा जो है ना ये बना हुआ है, ये सारा स्टेप है। ठीक है, और उसके बाद इसमें क्वेश्चन है। ठीक है, answer the following questions on the basis of given diagram. जो डायग्राम ऊपर दिया हुआ है इसके बेसिस पे आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। और ठीक है, तो इसमें है आपका, देखिए जैसे फर्स्ट में है कि the steps on which Creamy jumps. अब क्रीमी जो है ना वो किस किस स्टेप पे जंप करेगा। ठीक है, तो देख लेते हैं किस किस स्टेप पे क्रीमी कितने स्टेप पे है, सिक्सटीन पे है। ठीक है, और 2 स्टेप जंप करता है तो 18 पे पहुंचेगा, 20 पे, 22, 24, 26, 28। ठीक है, इतना स्टेप वो जंप करेगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे 18 से 28 तक। The steps on which Samantha jumps. अब समानता कितने स्टेप जंप करेगा, कितने करेगा, वो 9th पे है, सिक्स्थ पे है। ठीक है, सिक्स्थ पे है तो सिक्स्थ से कहाँ जाएगा, 9, उसके बाद 12, फिर 15, 15 के बाद कहाँ जाएगा वो 18, फिर 21, 24, फिर 27। ठीक है, तो इस तरह से ये जंप करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देंगे 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27। ठीक है, the steps on which both Samantha and Creamy jumps are. अब देखिए किस किस स्टेप पे दोनों जंप करता है, तो 18 पे और 18 पे, अ, क्रीमी भी और समानता भी, तो 18 लिखेंगे। दूसरा है 24, 24, दोनों जंप करता है, 24 भी लिखेंगे। डज क्रीमी विन, क्या कृमि जीता? तो यस, क्योंकि ये ज़्यादा स्टेप चला, ठीक है, 28 कृमि का, ठीक है। उसके बाद देखिए, Rohan's mother asked him to find the answer of riddle by using the given table of numbers. अब नीचे जो है ना नंबर्स दिया हुआ है, रिडल्स का है, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछती है रोहन की मदर, ठीक है, आंसर जानना चाहती है। She asked him to make a cross above the numbers which are multiple of 5। अब वो उसे कहती है कि उस नंबर पे क्रॉस करो जो कि 5 से Multiple हो रहा है, ठीक है। A tick above the numbers which are multiple of 4। अब उस नंबर पे टिक करो, ठीक है, जो कि 4 से Multiple हो रहा है। And a dot above the numbers which are multiple of 2, और उस नंबर पे डॉट करो जो नंबर 2 से Multiple हो रहा है, ठीक है। वो इतना चीज़ बताती है रोहन को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये रिडल बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर ये सारा जो है ना कौन कौन सा Multiple हो रहा है, तो इसमें सारा जैसे कि ये टू, टू से Multiple हो रहा है, यहाँ पर डॉट है, ठीक है। फाइव, फाइव से Multiple हो रहा है, यहाँ पे क्रॉस इस तरह से करेंगे, 25 ये 5 से Multiple होगा, ठीक है। फोर, फोर से जो Multiple होगा टिक लगाएंगे, 24 4 से Multiple होगा, 44 होगा, 4 से Multiple टिक लगाएंगे, 32 इसमें 42 डॉट होगा, ठीक है। ये सारे में डॉट होगा इस तरह से। तो इस तरह से आपको ये सारा बनाना है, सबको देख लेना है कौन सा Multiple होगा 2 से, उसमें डॉट करेंगे, जैसे यहाँ पर डॉट लगा हुआ है, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद है now write the letters which have all the 3 marks, a cross, a tick and a dot. What is the word formed, uh, formed from those letters. अब देखिए आपको जो है ना यहाँ पर लेटर आपको जो फाइंड करना है कि 3 लेटर्स, 3 जो है ना कौन से लेटर्स पे 3, अ, तीनों डॉट यानी कि डॉट क्रॉस एंड टिक दोनों ही आए, तीनों ही आया है। तो किस किस पे आया है, यहाँ पर आया है डॉट क्रॉस और टिक, ठीक है। यहाँ पर dot cross and tick, dot cross and tick, ये सारा यहाँ तक आया है, यहाँ तक आया है पूरा। और ये कौन सा नंबर बन रहा है, ठीक है, कौन सा वर्ड बन रहा है, F A C T O R, क्या बन रहा है, फैक्टर, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम फैक्टर, ठीक है, इस तरह से बनाना है। Write the next 5 multiples of each of the following given numbers. अब 5 मल्टीपल्स यहाँ पर करना है 5 तक, तो 3 का टेबल आपको पढ़ देना है, 3, उसके बाद क्या होगा 6 9 12 15 18।
फाइव का है तो फाइव के बाद ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty. Eleven का तो twenty two, thirty three, forty four, fifty five, sixty six. Fourteen का twenty eight, forty two, fifty six, seventy, eighty four, five तक इसका टेबल आपको पढ़ देना है। एटीन में thirty six, fifty four, seventy two, ninety, one hundred eight, ठीक है। तो इस तरह से बनाना है। उसके बाद है some numbers are given below, कुछ नंबर नीचे में दिए हुए हैं, ठीक है, ये सारा नंबर है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए circle the numbers which are multiples of three. अब जो मल्टीपल होता है थ्री से उसमें आपको सर्कल करना है। तो कौन कौन सा हो रहा है, three, six, nine, twelve, fifteen, इस तरह से यहाँ तक ये सारा मल्टीपल हो रहा है थ्री से, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देख लेना है, ठीक है, कौन कौन सा हो रहा है, थ्री हो रहा है, उसके बाद नाइन है, नाइन हो रहा है, फिफ्टीन हो रहा है। तो ये सारा नंबर में आप इस तरह से सर्कल करेंगे। Tick the numbers which are multiple of four. अब जो फोर से मल्टीपल हो रहा है कौन सा कौन सा हो रहा है, फोर, एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन। तो इस तरह से क्या करना है, इसमें क्या कहा जा रहा है, टिक करना है। तो टिक करेंगे, कौन कौन सा हो रहा है, फोर, ठीक है, एट, यहाँ पर है एट, उसके बाद आपका सिक्सटीन, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सारे में करेंगे। Cross the numbers which are multiple of six, जो सिक्स से मल्टीपल हो रहा है उसमें क्रॉस करना है, ठीक है। तो सिक्स से कौन कौन सा हो रहा है, six, twelve, eighteen, six, twelve, eighteen, ये सारे में क्रॉस करना है, ठीक है। Write the numbers which are multiple of three, four, six. अब उस नंबर को लिखना है जो थ्री, फोर एंड सिक्स सभी से मल्टीपल हो रहा है। तो कौन कौन सा हो रहा है, twelve, twenty four, thirty six, forty eight, ये सारा नंबर, ठीक है। तो ये बाकी जो बचा ना, ये सारे में आप टिक लगा लेंगे, क्रॉस कर लेंगे और सर्कल बना लेंगे सारा नंबर में, ठीक है। Fill in the blanks by writing the first common multiple, one has been done for you. अब यहाँ पर देखना है जो कॉमन मल्टीपल क्या है, ठीक है। तो इसमें देखिए common multiples of A B C कौन कौन सा है, यहाँ पर ए बी सी दिया हुआ है। Common multiples of A and C, common multiples of A and B, common multiples of B and C, ये सारा दिया हुआ है, यहाँ पर आपको निकालना है, ठीक है। फर्स्ट में इस तरह से दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसका तो क्या होगा, ए का फिफ्टीन, ठीक है, और बी का वन हंड्रेड फाइव, सी का थर्टी फाइव।
ठीक है, समझ में आया? अब इसमें देखिए इस तरह से कैसे हुआ, तो ये जो है ना यहाँ पे मल्टीपल करना है। फाइव से ए नंबर में कैसे हुआ, फाइव को हम थ्री से मल्टीपल कर दिए, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। उसके बाद फाइव को बी नंबर में क्या है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से हम मल्टीपल कर दिए, वन हंड्रेड फाइव हुआ। सेवन को फाइव से मल्टीपल किए सी नंबर में तो थर्टी फाइव हुआ। इसी तरीके से ये वाला भी बनाना है। ठीक है, तो इसमें देखिए ए में क्या होगा, ए का हम ए में है सिक्सटी, यानी कि कैसे हुआ, तो हम यहाँ पे ट्वेंटी को, ठीक है, ट्वेंटी को थ्री बार पढ़ेंगे। ठीक है, ट्वेंटी थ्री ज़ा कितना होगा सिक्सटी, ये ए नंबर में। अब बी नंबर में तो फाइव को हम थ्री बार पढ़ेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, इस तरह से बना लेंगे। उसके बाद है यहाँ पर देखिए इसका ए नंबर में कितना होगा ट्वेल्व। ए को किस तरह से बनाया गया है, तो यहाँ पर आपका ट्वेल्व कैसे आया, तो यहाँ पर आपका सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होगा यहाँ पर। ठीक है, ए नंबर में ट्वेंटी फोर होगा और यहाँ पर बी नंबर में थर्टी सिक्स होगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। सी नंबर में एटीन होगा, सी नंबर में यहाँ पर एटीन होगा। ठीक है, उसके बाद डी नंबर में थर्टी सिक्स। ठीक है, यहाँ पर इसे हम इस तरह से बनाएंगे। ठीक है, उसके बाद है write first three common multiples of the given numbers. Three multiples यहाँ पर लिखना है। ठीक है, जैसे टू थ्री है, ठीक है, टू थ्री इसका क्या होगा मल्टीपल सिक्स होगा, टू थ्री का ट्वेल्व होगा, टू थ्री का एटीन होगा। ठीक है, थ्री फाइव का फिफ्टीन होगा। ठीक है, यानी थ्री के टेबल में भी फिफ्टीन आता है, फाइव के टेबल में भी फिफ्टीन आता है। थ्री फाइव का थर्टी होगा और फोर्टी फाइव होगा। फाइव सेवन का thirty five, seventy, one hundred five. ठीक है, ये तीनों होगा। ठीक है, इस तरीके से बनाएंगे। Find the smallest common multiple of the following numbers. Smallest common multiple बताना है। ट्वेल्व और ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर का क्या होगा इस स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल, तो ट्वेंटी फोर। सिक्सटीन और ट्वेल्व का फोर्टी एट। ठीक है, fifty, twenty five, seventy five का one hundred fifty, six, eighteen, twelve का थर्टी सिक्स।
उसके बाद है फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। नंबर है, फैक्टर्स है, नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या है। अब एट का फैक्टर क्या है, वन टू फोर एंड एट, ठीक है। और नंबर ऑफ फैक्टर्स क्या है यहाँ पर, फोर, ठीक है। फोर कितना है, देखिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर है, यहाँ पे फोर लिखेंगे। अब ट्वेल्व का फैक्टर क्या क्या है, तो one two three four six twelve, और नंबर, नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं, सिक्स। फिफ्टीन का फैक्टर वन थ्री फाइव फिफ्टीन, ठीक है, ठीक है, यानी कि ये सारा नंबर ना फिर इससे फिफ्टीन से मल्टीप्लाई हो सकता है, ठीक है। तो इसका कितना है factor, number of factors four, ठीक है। इसके बाद है ट्वेंटी का, तो वन टू फोर फाइव टेन और ट्वेंटी, ठीक है, और नंबर ऑफ फैक्टर्स सिक्स। सेवनटीन का वन और सेवनटीन, नंबर ऑफ फैक्टर्स टू। नाइनटीन का one and nine, number of factors two, ठीक है। Write the common factors of the given pairs of numbers, ठीक है। कॉमन फैक्टर्स निकालना है जो यहाँ पर पेयर दिया हुआ है। एट एंड टेन का कितना होगा, टू। ट्वेल्व एटीन का टू थ्री सिक्स। ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का फाइव। फोर्टी और फिफ्टी सिक्स का टू फोर एट। फिफ्टी और सिक्सटी का टू फाइव टेन। फोर्टी फाइव सेवेंटी फाइव का थ्री फाइव फिफ्टीन, ठीक है, इतना होगा। उसके बाद है check whether the numbers given below are divisible by the given digits और नोट एंड टिक और क्रॉस, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जो इससे कट रहा है टू से, ठीक है, ये वाला नंबर क्या टू से कटता है, तो सही है, इसमें हम टिक लगाएंगे, टिक लगाएंगे। अगर टू से नहीं कटता है इसमें क्रॉस, क्रॉस लगाना है, ठीक है, और ये ठीक है इस तरह से बनाना है। उसके बाद थ्री वन ज़ीरो थ्री है, इसमें हम क्रॉस करेंगे, ठीक है, टू से नहीं कटेगा ये, ये नंबर, ठीक है, यहाँ दिया हुआ है ये टू से नहीं कटेगा, ये नंबर थ्री से कटेगा, ठीक है, ये नंबर यहाँ पर जो दिया हुआ है ऊपर, ठीक है, ये थ्री से कटेगा ये नंबर, तो थ्री से हम यहाँ पे टिक लगाएंगे, ये फोर से नहीं कटेगा, ठीक है, क्रॉस करना है, फाइव से नहीं कटेगा, क्रॉस करना है, सिक्स से कटेगा, टिक लगा देना है, एट से नहीं कटेगा, क्रॉस करना है, टेन से नहीं कटेगा, क्रॉस करना है, ठीक है। इसी तरह से ये वाला नंबर, तो टू से ये नंबर नहीं कटेगा, क्रॉस करेंगे, थ्री से भी नहीं कटेगा, ठीक है, फोर से भी नहीं कटेगा, फाइव से भी नहीं, ये किसी से नहीं कटेगा इसमें से, ठीक है। सिक्स फोर टू, ये टू से कटेगा, थ्री से कटेगा, फोर से नहीं कटेगा, फाइव से नहीं, सिक्स से नहीं, एट से नहीं, सिक्स से कटेगा ये नंबर तो टिक लगाएंगे, ठीक है। एट से नहीं कटेगा, टेन से नहीं कटेगा, four eight four double zero, two से कटेगा टिक लगाएंगे, थ्री से नहीं कटेगा क्रॉस करेंगे, फोर से कटेगा टिक लगाएंगे, फाइव से कटेगा तो टिक लगाएंगे, सिक्स से नहीं कटेगा क्रॉस करेंगे, एट से कटेगा टिक लगाएंगे, टेन से कटेगा टिक लगाएंगे। अब three nine six three five है, टू से नहीं कटेगा क्रॉस करेंगे, थ्री से क्रॉस क्रॉस टिक क्रॉस क्रॉस क्रॉस, ठीक है। इस तरह से बनाएंगे, समझ में आ गया ना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर में, write the common factor of the given numbers in the middle and remaining factors in their circles respectively, excluding one and the number itself. One has been done for you. अब ये भी है उस तरह से कॉमन फैक्टर, ठीक है। सिक्स और फिफ्टीन है, कॉमन फैक्टर इसका क्या है, थ्री है, ठीक है। अब एट और ट्वेंटी है, ठीक है। अब इसका कॉमन फैक्टर क्या होगा, तो ए नंबर में यहाँ पर आएगा फोर, इसका कॉमन फैक्टर होगा फोर, यानी कि ये क्या होगा, फोर से कटेगा, फोर टू जा एट, ठीक है, और फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है। उसी तरह से फिर ये थर्ड नंबर में है, टेन और ट्वेंटी टू का क्या होगा, फैक्टर ए और बी में क्या आएगा, फाइव एंड इलेवन, ठीक है। और फिफ्टीन थर्टी फाइव का ए बी सी, तीन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, तो क्या होगा, थ्री सेवन फाइव, ठीक है। वन फोर थ्री थर्टी थ्री, तो यहाँ पर थ्री होगा, इलेवन थ्री थर्टीन, ठीक है, थर्टीन इलेवन और थ्री, ठीक है। उसके बाद है find the greatest common factor of the following numbers. अब ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है, ठीक है। तो क्या होगा, एटीन ट्वेंटी फोर फोर्टी एट का सिक्स, ट्वेल्व थर्टी सिक्स एटीन का सिक्स, फोर्टी एट सेवेंटी टू सिक्सटी फोर का एट, फोर्टी फाइव सेवेंटी फाइव का फिफ्टीन, सिक्सटी नाइन्टी वन हंड्रेड ट्वेंटी का थर्टी, फिफ्टीन एटीन ट्वेंटी सेवन का थ्री, ठीक है। Make the factor tree of the numbers given below. Factor tree बनाना है, ठीक है, सेवेंटी फाइव का, तो हम इस तरह से बनाएंगे सेवेंटी फाइव और इधर से इस तरह से हम लाइन डालेंगे, ठीक है। यहाँ फाइव होगा, यहाँ फिफ्टीन होगा, फिर यहाँ पर फाइव फिफ्टीन का थ्री और फाइव होगा, ठीक है। सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का यहाँ पर नाइन सेवन, यानी कि सेवन के टेबल में भी सिक्सटी थ्री आता है, नाइन के टेबल में भी सिक्सटी थ्री आता है, ठीक है, ठीक है।
उसके बाद अब हम नाइन का फिर जो है नाइन थ्री के टेबल में आता है और थ्री के टेबल में ही आता है, ठीक है। उसके बाद है सिक्सटी का, सिक्सटी तो ट्वेल्व और फाइव, फिर यहाँ पे ट्वेल्व को भी हम इस तरह से बनाएंगे, किससे किससे ये कटता है, तो सिक्स से और टू से, थ्री से टू से, ठीक है। उसके बाद टू टू फाइव है, टू टू फाइव तो फोर्टी फाइव और फाइव, फिर फिफ्टीन और थ्री, फाइव और थ्री, ठीक है, इस तरह से बना लेंगे। उसके बाद write true and false for the statements given below, true and false लिखना है। Seventy five is a multiple of fifteen, true, ठीक है, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई हो जाता है सेवेंटी फाइव, तो ट्रू है। First three multiples of nine are nine, eighteen and thirty six, क्या होगा? False. Every number is a multiple of itself, true, ठीक है। Every number is a factor of itself, every number is a multiple of itself, इसका ट्रू होगा। Every number is a factor of itself, true, ठीक है। There are eight multiples of six which are less than sixty, false, ठीक है। Sixteen, twenty four and thirty two are consecutive multiples of eight, क्या होगा इसका? ट्रू, ठीक है। इसके बाद है फिफ्टीन नंबर में word problems. What is the smallest common multiple of six, five and eight? Common smallest common multiple लिखना है, तो the smallest common multiple of six, five, eight is one twenty. There are three buckets containing twenty four litre, thirty six litre and forty eight litre of milk, ठीक है। Find the capacity of smallest bucket, bucket that can measure the milk in the three buckets, ठीक है। तो amount of milk in three buckets, twenty four litre, thirty six litre, forty eight litre, smallest bucket that can measure, तो वन फोर्टी फोर लीटर, ठीक है, वन फोर्टी फोर लीटर, ठीक है, लिखा हुआ। अब इसमें देखिए twenty four litre plus thirty six litre plus forty eight litre कितना होगा? वन फोर्टी फोर लीटर, ठीक है। Megha bought some chocolates, she could arrange them in any of the boxes having space for four chocolates, five chocolates and seven chocolates. What is the minimum number of chocolates she must have bought? ठीक है, तो number of chocolates space 4 5 7. Minimum number of chocolates bought 140 और 4 multiply 5 multiply 7 is equal to 140. ठीक है, इसी तरह से बनाना है जिस तरह से यहाँ पे बताया है मैंने। What is the least number of chocolates a teacher should have so that when he distributes equal number of them to his 10, 15 or 20 students, no chocolate is left? The least number of chocolates he should have 60. 60 is the smallest common multiple of 10, 15, 20. ठीक है, 10, 15, 20 का smallest common multiple है 60. ठीक है, ठीक है। Raju took some chocolates. He made groups with 5 of them and found one chocolate was left. He also tried making groups of 6 and 8 and each time one chocolate was left over. What is smallest number of chocolates Raju had? The smallest number of chocolates Raju had 120, LCM of 5, 6 and 8. Rahul decided to tile the path from his house to garage with the tiles of length 3 feet, 4 feet and 5 feet. The mason tiled the first row with 5 feet tiles, second row with 3 feet tiles and third row with 5 feet tiles without cutting any of the tiles. What can be the shortest length of the path? ठीक है, shortest length बताना है पाथ का। Length of tile कितना कितना है? 3 feet, 4 feet, 5 feet. Shortest length of the path 60 feet, LCM of 3, 4, 5. ठीक है, तो आपका Workbook कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.